नमस्कार मेरे किसान भाइयों, किसान साथियों, जैसा कि मैंने एक दो वीडियो पहले भी बनाई रिंग पिट विधि पे मैं पूरी जानकारी देने की कोशिश कर रहा हूँ किसानों को। और किसान साथियों, ये बातें आपको कोई नहीं बताएगा, सिर्फ बेनिफिट ही किसान बताते हैं या जो कोई भी वीडियो बना रहा, मैं आपको सारी जानकारी देने की कोशिश कर रहा कि कितनी मेहनत है इसमें और क्या क्या काम हमें करने। ये भी मैं वीडियो इसीलिए बना रहा हूँ किसान भाइयों कि मेरी वीडियो देखने के बाद कई सारे किसानों का मेरे पास फ़ोन आया कि भाई मनोज भाई, एक आँख लगाएँ या दो आँख लगाएँ, कितनी दूरी पे खड्डा हो और क्या क्या खाद लगाना, क्या दवाई लगानी। और किसान भाइयों, कई गलतियाँ किसान करते हैं, इसीलिए रिंग पिट विधि में फेल हो जाते हैं। वे गलतियाँ क्या हैं? दो तीन गलतियाँ हैं। एक तो खड्डे से खड्डे को जोड़ना है या नहीं, और दूसरा इसमें कितनी मिट्टी हमें आँखों पे लगानी और पानी देते वक्त क्या सावधानी रखनी। थोड़ा सा मैं और बताना चाहता हूँ किसान भाई, और आपको दिखाऊंगा कि मैं साथ साथ पानी भी देता चल रहा हूँ। दो चार लाइन जो बू जाती हैं उनमें ही, और किस तरीके का पानी आ रहा है और क्या समस्या आती है, ये मैं आपको बताऊंगा किसान भाइयों। तो किसान साथियों, खेत की तैयारी करने के बाद सिंपल तैयारी रोटावेटर और टीलर की, क्योंकि जब गड्ढा विधि का जो डिगर है वो चलता है, उसको कोई दिक्कत नहीं आती कि भाई आपने कितना गहरा वाहन कर रखा, क्या समस्या कर रखी, वो खेत इकसार है या नहीं है, इससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो किसान साथियों, आप केवल उसमें रोटावेटर और टीलर चलाओ जिस खेत में आप रिंग पिट विधि करना चाह रहे हैं। दूसरा मैं एक चीज़ और बता दूं किसान भाइयों, अपनी कमर कस लें क्योंकि इसमें काम बहुत है। और एक चीज़ मैं बताऊं, मजदूरी का काम है, आप अकेले नहीं कर पाने के किसी भी सूरत में। मैं तो नहीं मानता कि कोई अकेला आदमी या दुकेला आदमी इस काम को कर सकता है। ये सिर्फ मजदूरी का काम है और बहुत मेहनत का काम है। अब मैं थोड़ा सा डिस्कस करता हूँ कि क्या क्या गलतियाँ हैं जो किसान करते हैं और फेल होते हैं। किसान भाइयों, खेत की तैयारी के बाद हमने इसमें खड्डे करवाए और पूरा खेत नहीं है ये पाँच बीघे जब भी इसमें, लेकिन साढ़े सत्रह सौ खड्डे, सत्रह सौ तिरसठ खड्डे हुए, एक दो बीसा कम है पाँच बीघे से। तो मेरा मानना है कि पाँच बीघे में कम से कम अट्ठारह सौ खड्डे जरूर निकल जाएंगे। जब लाइन से लाइन की दूरी पाँच फुट, साढ़े पाँच फुट और खड्डे से खड्डे की जो दूरी है सिर्फ डेढ़ से दो फुट है। अब उसके बाद जब खड्डे हो जाते हैं किसान भाइयों, तो आपको सबसे बड़ी गलती कई किसान यहीं फेल होते हैं कि खड्डे आपस में नहीं जुड़वाते और शुरुआत में ये समझते हैं, क्योंकि वो बहुत कठिन कार्य है कि भाई इसको हम ऐसे ही भर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन उसमें क्या समस्या आती है किसान भाइयों कि जैसे ही आप खड्डों में पानी भरेंगे बिना इनको जोड़े आपस में, तो सारी की सारी मिट्टी खड्डे में उतर जाएगी और उतरने के बाद बिल्कुल भी जमाव नहीं होगा। अब मैं आपको दिखाता हूँ, हमने जो बो दिया है, ये देखिए किसान भाइयों, मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा, ये खड्डे हम यहाँ तक बो चुके हैं, करीब सत्रह अठारह लाइनें हैं और उनमें हमने पानी चला दिया। अब आप देखिए जब पानी चला तो कितनी कम मिट्टी मैंने इस पर लगवाई। ये देखिए अभी भी कांची यानी जो दो आँख के टुकड़े हैं वे सारे दिख रहे हैं।
अब इसमें अगला कार्य क्या होगा, जब ये हल्के सी सूख लगेगी तो मैं इसमें मट्टी डाल दूँगा ऊपर से बहुत थोड़ी थोड़ी और तो वो जो आल है, जो सिलाबी है वो वहीं रुक जाएगी और ये इसी ठंड में, इसी पानी में ये जम के आ जाएगी। ये इसका तरीका है जमाव लेने का किसान भाइयों। बिल्कुल भी ज़्यादा मिट्टी नहीं होनी चाहिए। ये देखिए मैं आपको पानी दे के दिखा दिखा दिया है, इन इन खड्डों में पानी चल चुका है। अब मैं बात करता हूँ खाद की, इन खड्डों में हमने खाद क्या डाला। और किसान साथियों, हमें कूड़ी का जो खाद है, इस पर भी बहुत सारे किसान मेरे भाई बहुत भ्रमित हैं कि भाई पहले ही खाद डालना चाहिए। किसान साथियों, जब आप पानी दे देंगे, उससे जो तीसरा चौथा दिन होगा, पांचवा दिन होगा, तब ये देखिए पहले दिन ही तरेड़ सी खुलने लगी है। इस तरीके की तरेड़ जब खुलेगी ज़मीन में लाइनें पड़ जाएँगी, तब आप इसमें वो देखिए, वहाँ मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। मैंने कूड़ी का खाद वहाँ पे बाहर लगवा दी है लगभग तीन ट्रॉली, एक दो ट्रॉली और डलेगी, वो इसके ऊपर हम डाल लेंगे इस स्थिति में और थोड़ी थोड़ी मिट्टी डाल लेंगे तो उसी से ही सारा जमा हो जाएगा किसान भाइयों। आपको कुछ भी और पानी देने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। चाहे तो आप खड्डे में पहले भी खाद डाल सकते हैं, लेकिन मेरा मानना यह है कि कांची के ऊपर, इन दो आँख के टुकड़ों के ऊपर जब आप देसी कूड़ी का खाद डालेंगे और अच्छा रिजल्ट हमें मिलेगा। अब मैं रासायनिक खादों की बात बताता हूँ। इसमें केवल हमने फिप्रोनिल डाला अभी, रिजेंट के नाम से आता है, आप डाल वो भी डाल सकते हैं। थोड़ी सी डीएपी ली है, एक सागरिका का बैग लिया है और एक ह्यूमिक का। ये चार चीज़ मैंने इसमें अभी इस्तेमाल करी है किसान भाइयों। ह्यू ह्यूमिक का मैंने बताया आपको बहुत अच्छा जमाव में वो काम करता है और जमाव का सबसे अच्छा नियम यही है किसान साथियों, ये जो आप देख रहे हैं बहुत हल्की मिट्टी गन्ने पे आनी चाहिए, बहुत ही हल्की। और इसमें भी किसान भाइयों जिस खड्डे, बहुत सारे खड्डे ऐसे भी हैं जिनमें से ऊपर से मिट्टी गिरी वो मैंने हटवा दी साथ के साथ ही। तो यही ध्यान रखना कि ज़्यादा मिट्टी गन्नों पर नहीं आनी चाहिए। यही गलती किसान साथी बहुत ज़्यादा करते हैं किसान भाइयों। किसान भाइयों दूसरी चीज़ जो किसान जब से ज़्यादा पूछते हैं कि कितने आँख के टुकड़े लगाएँ, सिंगल लाइन लग, मतलब एक आँख का टुकड़ा लगाएँ या डबल के। मैंने इसमें दो दो आँख के, के टुकड़े लगाए किसान भाइयों, आप देख पा रहे होंगे ये चक्रनुमा स्थिति में हमने बोए। तो एक खड्डे में 12 से 13 टुकड़े आए हैं, इनमें 25 से 26 आँख बिल्कुल स्वस्थ लगाई गई। और किसान साथियों सिर्फ 25 गन्ने से 30 गन्ने लेने का ही विचार है, इससे ऊपर हम नहीं चाहते कि इसमें हम गन्ने लेंगे। किसान साथियों अगली जो चीज़ आती है कि इस पर मिट्टी कब डालनी है। अब मैंने बता दिया कि 8 दिन बाद जैसे ही ये हल्की सी सूखेगी, 4-5 दिन में हम इसमें हल्की हल्की मिट्टी डाल लेंगे। फिर इसमें जमा होने तक कोई मिट्टी नहीं डालनी। फिर धीरे धीरे हर पानी पे आपको थोड़ी थोड़ी मिट्टी डालनी और एक डोज के बीच में दूसरी डोज में एक महीने का आपको अंतर रखना कम से कम भी। और इसमें आगे भी जो खाद लगेंगे वो मैं आपको बताता रहूँगा, आगे भी जो व्यवस्था हम इसकी रखेंगे। अभी फ़िलहाल मैंने जो खाद डाले वो मैंने आपको सारे बता दिए। बहुत कम खाद का प्रयोग करा, कोई ज़्यादा खाद नहीं है।
किसान भाइयों, ये सच है, अगर हम इनका गणित लगाएँ तो निश्चित रूप से 700 से 800 कुंटल गन्ना एक एकड़ में किसान लेते हैं। और किसान भाइयों, लेकिन इसका प्रबंधन जो है वो शुरू में बहुत टाइट है। मैं आपको जैसा कि बता रहा, बहुत ज़्यादा मेहनत का काम है। एक चीज़ और मैं बता दूँ किसान भाइयों, आप बिल्कुल भी इसे गेहूँ का ना बोएँ, ना ही तो आपको मजदूर मिलेंगे, ना ही आप खुद से कर पाओगे। इतनी गर्मी हो जाएगी कि बहुत दिक्कत बन जाएगी। अब देखिए, हमें इसमें खड्डे करवाने के बाद से कम से कम तीन दिन हो चुके हैं हम इसमें लगे हुए हैं। ये सारी लाइनों को मैं पानी दे चुका हूँ और ये सारी लाइनें आधे से ज़्यादा खेत बो भी चुका है। आज भी शाम होगी सुबह से लगे लगे और इनमें हम सुबह पानी चलावेंगे खाद डाल के ऊपर से थोड़ा थोड़ा, जो मैंने आपको बताया रासायनिक खाद और दवाई। तो किसान भाइयों, मेरा कहना ये है कि सब चीज़ों के पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों ही चीज़ें होती है, अच्छा और बुरा दोनों ही चीज़ें होती है हर चीज़ में, चाहे वो कितनी भी अच्छी हो कितनी भी बुरी हो। तो इसमें जो मेरा कहना ये है कि अगर कोई भी किसान मेरी वीडियो देख के इंस्पायर होता है और उसको गड्ढा विधि करने का मन में आता है तो अपनी कमर कसनी होगी, बहुत मेहनत का काम है किसान भाइयों। लेकिन मेहनत रंग लाती है, आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ। किसान साथियों, निश्चित रूप से आप सफल होंगे, मैं जानता हूँ। लेकिन थोड़ी सी थोड़ी मैं ये चाहता हूँ किसान भाइयों, नुकसान ना हो। आप थोड़ा सा बो के देख लो, अगर जो है कुछ भी मन में शक है, लेकिन जो मैंने बताया इन चीज़ों का ध्यान रखना, इनका अल्टरनेट कुछ नहीं है कि आप समझे कि भाई बहुत मैं पानी ऐसे ही दे दूं कोई दिक्कत नहीं आएगी, ये कर लूँ, नहीं। किसान साथियों, खड्डे करवाने के बाद वो जुड़वाना ज़रूर है और उसके बाद बहुत हल्का पानी इसमें लगाना है। रिंग पिट विधि की जो सक्सेस है किसान भाइयों, वो सिर्फ इसी चीज़ पे टिकी हुई है कि जमाव अच्छा आना चाहिए। अगर ये ढांग एक बार भी टूट के इस खड्डे में चली गई और इसने सारी मिट्टी को दबा लिया, आ, मिट्टी ने इन कंचियों को दबा लिया, इन गन्ने टुकड़ों को दबा लिया, तो वहीं पे फैल हो जाएगा किसान। चाहे आप कितनी भी मेहनत कर लेना, वो बाहर निकल के नहीं आएगा। इस टाइम पे भी आप देख रहे होंगे बहुत अधिक टेम्परेचर नहीं है, अगर ज़्यादा दिन तक नमी में बहुत ज़्यादा आंखें रुक गई तो वो गल जाएंगी किसान भाइयों। तो किसान भाइयों, आगे भी मैं आपको जो भी अच्छी जानकारी होगी, जो देने लायक बात बताने लायक होगी, इसके बारे में मैं आपको बताता रहूँगा। धन्यवाद।